अब चलिए हम आप लोग को ये सब Brake Shoe रबर का प्राइस बताते हैं। तो सबसे पहले बताना चाहेंगे ये पावर ब्रेक का Brake Shoe रबर का प्राइस। तो ये जैसा कि Brake Shoe रबर देख रहे हैं तो इसका प्राइस आपको आ जाएगा। अगर आपके पास पावर ब्रेक वाली साइकिल है या फिर कैलिपर ब्रेक वाली साइकिल है तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए। अगर आपका साइकिल का ब्रेक ख़राब हो जाता है, आप न्यू Brake Shoe रबर लगवाते हैं और तुरंत ख़राब हो जाता है, तो चलिए आप लोग को बताते हैं आप लोग अपना साइकिल में कौन सा Brake Shoe रबर लगवाएं जो कि लॉन्ग लास्ट तक चलेगा, जल्दी ख़राब नहीं होगा। अगर आपका पावर ब्रेक का साइकिल है तो जैसा कि देख पा रहे हैं पावर ब्रेक में तीन किस्म का Brake Shoe रबर आता है। अगर आपका कैलिपर ब्रेक का साइकिल है तो कैलिपर ब्रेक में जैसा कि देख पा रहे हैं पाँच किस्म का Brake Shoe रबर आता है और पांचों किस्म का Brake Shoe रबर अलग अलग कंपनी का आता है और अलग अलग क्वालिटी रहता है और पावर ब्रेक में भी सेम रहता है। तो कितना प्राइस आएगा ये पावर Brake Shoe रबर का, कैलिपर Brake Shoe रबर का, और इसका क्वालिटी कैसे पहचान सकते हैं, कौन सा Brake Shoe रबर आप अपना साइकिल में लगाएं जो कि लॉन्ग लास्ट तक चलेगा, जल्दी ख़राब नहीं होगा और ब्रेक भी आपका पावरफुल रहेगा। तो आप लोग से हम रिक्वेस्ट करेंगे वीडियो को विदाउट स्किप किए हुए पूरा कंप्लीट देखें, अच्छे से देखें, तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे और हर एक चीज़ जान पाएंगे। तो चलिए आप लोग का कीमती समय ज़्यादा ना लेते वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि ये Brake Shoe रबर आप देख पा रहे हैं तो ये आपका किड साइकिल का Brake Shoe रबर हो गया, चाहे आपके पास 20 इंच साइकिल हो, 18 इंच साइकिल हो या फिर 16 इंच साइकिल हो या फिर 14 इंच साइकिल हो, उसमें ये Brake Shoe रबर लगाया जाता है। ये जो Brake Shoe रबर आप देख रहे हैं ये S L R Ranger cycle में लगाया जाता है ये Brake Shoe रबर। ये जो Brake Shoe रबर आप देख रहे हैं तो ये MTB basic model का रेंजर साइकिल में लगाया जाता है। ये भी रेंजर साइकिल में ही लगाया जाता है बेसिक मॉडल का। ये भी आपका जो है बेसिक मॉडल का रेंजर साइकिल में ही लगाया जाता है ये भी Brake Shoe रबर। और जैसा कि ये Brake Shoe रबर आप देख पा रहे हैं पावर ब्रेक का तीन क्वालिटी का है, ठीक है। तो पहला क्वालिटी में आ जाता है ये वाला, ठीक है। ये जैसा कि देख पा रहे हैं हमारा जो है पुराना Brake Shoe रबर है, जैसा कि देख पा रहे हैं, तो न्यू नहीं है, न्यू हमें मिला नहीं था इसके वजह से। तो ये जो Brake Shoe रबर है ये आपका आइडियल कंपनी या धारा कंपनी या अदर बहुत तरह का कंपनी में आपको मिल जाएगा। तो ये जो Brake Shoe रबर होता है ये उतना ज़्यादा बेस्ट नहीं होता है, ठीक है। तो ये Brake Shoe रबर अगर आपको मिलता है तो आप लगा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा दिन तक ये नहीं चलता, लॉन्ग लास्ट तक नहीं चलता है। ये जैसा कि ब्रेक रबर देख पा रहे हैं पावर ब्रेक वाली, तो इसका क्वालिटी हम आप लोग को बताना चाहेंगे। ये आपका देखिए कौन कंपनी का है, जैसा कि देख पा रहे हैं आपका जोहनी कंपनी का है, ठीक है। तो इसमें बहुत तरह का कंपनी आ जाता है, लेकिन ये जो है आपका नायलॉन का हो गया, ठीक है। तो नायलॉन का कोई भी Brake Shoe रबर है या फिर टायर है, ट्यूब है, नायलॉन का कोई भी चीज़ होता है तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होता है और लॉन्ग लास्ट तक चलने वाला होता है, ठीक है। जैसा कि ये हम आपको बता दिए तो ये नायलॉन का है, ये आपका लॉन्ग लास्ट तक चलने वाला Brake Shoe रबर है। अगर इस कलर में मिल जाता है या फिर इसी कलर में आपको इस कलर में मिल जाता है तो ये जो है ओरिजिनल ब्रेक रबर है, जैसा कि देख पा रहे हैं पावर ब्रेक का, ठीक है। पावर ब्रेक का जब भी आप न्यू साइकिल लेंगे, ठीक है, या फिर न्यू साइकिल कहीं पर भी आप देख रहे हैं या फिर दोस्त यार के पास में या फिर कोई साइकिल शॉप से आप गुजर रहे हैं, तो ध्यान दीजिएगा इसी तरह का पावर ब्रेक लगा हुआ रहता है, ठीक है, न्यू साइकिल में, ठीक है। ये जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसका कलर भी आप लोग देख पा रहे हैं कितना ज़्यादा फिनिशिंग है। तो ये न्यू में ही आता है, एक्स्ट्रा से नहीं मिलता है।
अगर एक्स्ट्रा सा अगर आपको मिल जाता है तो बहुत ही अच्छी बात रहेगा, ठीक है। तो ये देख करके आपको लेना है, या फिर इस तरह का अगर आपको ब्रेक शू रबर मिल जाता है तो ये वाला ले सकते हैं। आपका नायलॉन का है, लॉन्ग लास्ट तक चलने वाला, जल्दी ख़राब नहीं होगा, रिपेयर का प्रॉब्लम नहीं आएगा ब्रेक में आपका, ठीक है। और ब्रेक भी आपका पावरफुल लगेगा। अगर ये मिलता है तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है। नहीं दोनों में से कोई भी मिलता है तो आप आसानी से लगा सकते हैं। इस सब का प्राइस हम आपको बताते हैं। प्राइस बताने से पहले ये कैलिपर ब्रेक का बताना चाहेंगे। ये भी आपका जोहनी कंपनी का ही है, जैसा कि देख पा रहे हैं। अगर आपको ये ब्रेक शू रबर नहीं मिल रहा है तो आप ये ब्रेक शू रबर भी लगा सकते हैं, ये ब्रेक शू रबर भी लगा सकते हैं। अगर आपका किट साइकिल है तो किट साइकिल में ये सब ब्रेक शू रबर ना लगाए, नहीं तो टायर में फंसेगा और चक्का आपका जाम चलेगा। किट साइकिल में जो ब्रेक शू रबर लगाया जाता है वो आपका ये साइज का रहेगा, ठीक है। ये आपका छोटा है ये ब्रेक शू रबर से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह का आपको देख करके लगाना है, जो कि ज़्यादा बेस्ट रहेगा, लॉन्ग लास्ट तक चलेगा, क्योंकि किट साइकिल में ज़्यादा बच्चा लोग साइकिल नहीं चलाता है, इसके वजह से ये ब्रेक शू रबर अगर आप लगाते हैं अपना साइकिल में, अगर आपको मिल जाता है तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहेगा, लॉन्ग लास्ट तक चलेगा, जैसा कि हम आप लोग को अच्छे से बता दिए। और ये जैसा कि आप ब्रेक शू रबर देख पा रहे हैं तो ये लंबा है, ठीक है। ये लेफ्ट एंड राइट का आता है, ठीक है। इसमें एल और आर लिखा हुआ रहता है, यानी लेफ्ट राइट का। तो ये लॉन्ग ब्रेक शू रबर हो जाता है। तो ये भी आपका जो है कैलिपर ब्रेक में ही लगाया जाता है। तो ये ब्रेक शू रबर अगर आपको मिलता है तो ये भी लगा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ब्रेक शू रबर रहेगा ये वाला, लेकिन इसके मुकाबले नहीं रहेगा। ये वाला ब्रेक शू रबर बहुत ही कम मिलता है, ये आपका नायलॉन का हो जाता है इसके वजह से, और इसका कॉस्ट भी बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। अब चलिए हम आप लोग को ये सब ब्रेक शू रबर का प्राइस बताते हैं। तो सबसे पहले बताना चाहेंगे ये पावर ब्रेक का ब्रेक शू रबर का प्राइस। तो ये जैसा कि ब्रेक शू रबर देख रहे हैं तो इसका प्राइस आपको आ जाएगा अस्सी रुपया। अगर ये ब्रेक शू रबर मिल जाता है तो ये आपको आ जाएगा साठ रुपया, और ये ब्रेक शू रबर आ जाता है अगर आपको मिल जाता है तो ये भी आपका अस्सी रुपया में ही आएगा, ठीक है। कहीं कहीं आपको साठ रुपया भी लग सकता है, इसका कोई फिक्स नहीं है, साठ रुपया या फिर अस्सी रुपये जोड़ा में लगेगा। लेकिन ये जो ब्रेक शू रबर ये आपको साठ रुपये में मिल जाएगा जोड़ा में, और ये जो है आपको अस्सी रुपया में ही मिलेगा। और जैसा कि ये बच्चा वाला देख रहे हैं तो ये आपको दस रुपये जोड़ा में आ जाएगा, ये आपका पंद्रह रुपये जोड़ा में आ जाएगा, ये आपका बीस रुपये जोड़ा में आ जाएगा, और ये आपका चालीस रुपये जोड़ा में आ जाएगा, और ये भी आपका बीस रुपये जोड़ा में आ जाएगा, ठीक है। हम आप लोग को अच्छे से दिखा दिए, बता दिए कौन सा ब्रेक शू रबड़ आपको अपना साइकिल में लगाना चाहिए, जो कि लॉन्ग लास्ट तक चलेगा, जल्दी कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तो बहुत ही अच्छी बात है। और एक चीज़ बताना चाहेंगे गाइस, हमारा एक चैनल और है, सेकंड चैनल हम चालू किए हैं, तो वो चैनल में जो हम अपना लाइफ स्टाइल दिखाते हैं, वो चैनल को जा करके आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। लास्ट और आखिर में एक चीज़ आप लोग को बताना चाहेंगे, आप किसी भी क्वालिटी का कैसा भी ब्रेक शू रबर लगा रहे हो तो अगर आपका रिम में जंग लगा हुआ रहेगा तो बहुत जल्द ब्रेक शू रबर आपका घिस जाएगा, ठीक है। लेकिन नायलॉन के मुकाबले में थोड़ा सा कम घिसेगा। अगर नायलॉन का ब्रेक शू रबर लगवाते हैं तो थोड़ा सा कम घिसेगा और ये सब बहुत जल्द आपका घिस जाएगा। अगर साइकिल का रिम में जंग लगा हुआ है तो, अगर आपका साइकिल में अलॉय रिम लगा हुआ है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप कोई भी लगा सकते हैं पावर ब्रेक शू रबर में, वो आपका लॉन्ग लास्ट तक चलेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।